जिस बिहार के बारे में यह कहा जाता है कि अगर आपको देश की राजनीति को समझना है तो बिहार की राजनीति को समझ लीजिए, आपको पूरे देश की राजनीति समझ जाए आ जाएगी। उस बिहार के बारे में क्या आप जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि बिहार के पांच सबसे बड़े राजनीतिक दल कौन से हैं? और वो बिहार जहां पर दो राष्ट्रीय पार्टियां जो है चुनाव लड़ती हैं और उस, उसके अलावे कई क्षेत्रीय दल मौजूद हैं, उसमें सबसे बड़ी पार्टी कौन सी है जो देश की सबसे बड़ी पार्टी है, जो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है? क्या वो बिहार में सबसे बड़ी पार्टी है या नहीं, या फिर बिहार के क्षेत्रीय दल जो हैं वो ज्यादा मजबूत हो जाते हैं? राष्ट्रीय जनता दल जो कई वर्षों तक सत्ता में रही है उसका नंबर कितना है, और वो नीतीश कुमार जो पिछले बीस वर्षों से सत्ता में हैं उनकी राजनीतिक पार्टी का नंबर कितना है? इन सभी मुद्दों पर हम विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे कि बिहार की पांच सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टियां कौन सी है। लेकिन इससे पहले आप ये भी जान लीजिए कि जीतन राम मांझी, उपेंद्र कुशवाहा जैसे तमाम बड़े बड़े नेताओं की पार्टियां भी बिहार के क्षेत्रीय दलों में शामिल है, लेकिन इस टॉप फाइव में स्थान उसी को मिला है जो वास्तव में बिहार के सबसे बड़े पांच राजनीतिक पार्टियां हैं, उनको हमने स्थान दिया है। और इस सूची में जो पांचवा नाम है, बिहार की पांचवी सबसे बड़ी पार्टी जो है वो है चिराग पासवान की पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास L J P R, जिसका चुनाव चिन्ह जो है वो हेलीकॉप्टर छाप है। उसके बारे में हम आपको बताएंगे कि ये बिहार की पांचवी सबसे बड़ी पार्टी क्यों है। सबसे पहले तो इसका गठन जो है लोजपा के नाम से होता है। दो हज़ार ईस्वी में रामविलास पासवान जब जनता दल से अलग होते हैं तो अपनी पार्टी बनाते हैं लोजपा, लोक जनशक्ति पार्टी। लेकिन उसके बाद जो है ये पार्टी बाद में जाकर के टूट जाती है और उसके बाद जो है ये पार्टी दो गुटों में बंट जाती है। एक आर एल जे पी के नाम से बन जाती है जो पशुपति पारस की है, और एक बन जाती है L J P R के नाम से जो चिराग पासवान की पार्टी है। हम चिराग पासवान की पार्टी के बारे में बात कर रहे हैं। ये बिहार की पांचवी सबसे बड़ी पार्टी है और वो क्यों है तो उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले आप जान लीजिए कि लोजपा रामविलास का जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो राजू तिवारी हैं। और उसके बाद अगर दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव की बात की जाए तो लोजपा रामविलास के बैनर तले चुनाव नहीं लड़ा गया था, बल्कि लोक जनशक्ति पार्टी के बैनर तले चुनाव लड़ा गया था। उस समय तक पार्टी का बंटवारा नहीं हुआ था और तब जो है लोक जनशक्ति पार्टी ने अपना उम्मीदवार सिर्फ वहीं उतारा था जहां पर जनता दल यूनाइटेड का प्रत्याशी था। और इस कारण से लोक जनशक्ति पार्टी भले ही चुनाव में अधिक सीटें नहीं जीत पाई, मात्र एक ही सीट पर कब्जा जमा पाई, लेकिन इसका आलम यह रहा कि लोक जनशक्ति पार्टी का वोट प्रतिशत इतना ज्यादा रहा कि जदयू इससे बहुत ज्यादा कमजोर हो गई। और फिर जदयू को कमजोर करने में सबसे अहम भूमिका में लोक जनशक्ति पार्टी चिराग पासवान की जो थी उसका आ, आ, सबसे बड़ा रोल रहा। बाकी एक सीट पर चुनाव में जीत मिली थी, लेकिन इस चुनाव का सबसे बड़ा फायदा जो है वो भारतीय जनता पार्टी को मिल गया था। उसके बाद अगर बात की जाए दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में, तो दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में लोजपा रामविलास को, चिराग पासवान की पार्टी को पांच सीटों पर चुनाव लड़ने का मौका मिलता है और पांचों ही सीटों पर चिराग पासवान की पार्टी झंडा गाड़ देती है, चुनाव जीत जाती है। और इस कारण से फिलहाल जो है ये बिहार में, बिहार की राजनीतिक पार्टियों में पांचवी सबसे बड़ी पार्टी है। फिलहाल इस पार्टी के बैनर तले चुनाव जीत कर गए चिराग पासवान जो है वो लोकसभा में चुने गए हैं और उसके अलावा केंद्र में मंत्री भी हैं। उसके बाद बिहार की चौथी सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी कौन सी है, तो वो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो कभी देश की नंबर वन पार्टी हुआ करती थी, अभी बिहार में चौथे नंबर पर है। वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जिसका चुनाव चिन्ह जो है वो पंजा छाप है। इसके गठन की अगर बात की जाए तो अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को ए ओ ह्यूम के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन चूंकि हम बात बिहार की करने वाले हैं तो हम आपको बताते हैं कि बिहार में कांग्रेस के सबसे पहले और सबसे बड़े जो नेता हुए थे वो श्री कृष्ण सिंह थे, जो बिहार के मुख्यमंत्री पहले माने जाते हैं। उसके बाद प्रदेश अध्यक्ष की बात की जाए कांग्रेस की, तो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जो है फिलहाल अखिलेश सिंह हैं। और दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव की बात की जाए कांग्रेस का प्रदर्शन कैसा रहा था, तो दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में सत्तर सीटों पर कांग्रेस ने चुनाव लड़ा था विधानसभा में, और इसमें से मात्र उन्नीस सीटों पर चुनाव में जीत हुई थी कांग्रेस की। और इस कारण से कांग्रेस की बड़ी थूथू हुई थी। उस समय कहा गया ये गया था कि अगर कांग्रेस को जितना सीट दिया गया था उतना किसी और दल को दिया गया होता तो शायद तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन गए होते। लेकिन फिलहाल जो है नंबर के हिसाब से ये बिहार की चौथी सबसे बड़ी पार्टी है। उसके बाद दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस नौ सीटों पर चुनाव लड़ी थी और नौ में से तीन सीटों पर चुनाव जीती थी। और इसका जो स्ट्राइक रेट रहा था वो राष्ट्रीय जनता दल से भी अधिक रहा था। इस कारण से दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में देखा जाए तो राष्ट्रीय जनता दल से परसेंटेज वाइज प्रदर्शन जो है कांग्रेस का अच्छा रहा। बाकी इस सूची में जो तीसरा सबसे बड़ा पार्टी है, वो सबसे बड़ी पार्टी है वो है जनता दल यूनाइटेड। जनता दल यूनाइटेड नीतीश कुमार की पार्टी है और जिसका चुनाव चिन्ह तीर छाप है। तीर छाप जो है चुनाव चिन्ह है जनता दल यूनाइटेड का। और जनता दल यूनाइटेड का गठन का कहानी अगर बात की जाए तो उन्नीस सौ निन्यानवे में शरद यादव गुट के जनता दल और लोक शक्ति पार्टी और उसके अलावा समता पार्टी के विलय से इस पार्टी की स्थापना हुई थी। और बाद में जाकर के नीतीश कुमार इस पार्टी के बैनर के तले नेता बनते हैं और बड़े नेता बनकर के बिहार के मुख्यमंत्री भी बनते हैं। इसके प्रदेश अध्यक्ष की बात की जाए तो उमेश कुशवाहा वर्तमान में इस जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश अध्यक्ष हैं। और फिलहाल जो है नीतीश कुमार का मतलब बहुत ज्यादा चलता है इस पार्टी में। और अगर बात की जाए दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में तो ये पार्टी जो है जनता दल यूनाइटेड एक सौ बाईस सीटों पर चुनाव लड़ी थी। भाजपा से एक सीट ज्यादा चुनाव में इसने लिया था, लेकिन आलम ये रहा कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास या फिर लोक जनशक्ति पार्टी चिराग पासवान की जो पार्टी थी उसके कारण जो है ये मात्र तैंतालीस सीटें ही जीत पाई थी और इस कारण से ये जो है बिहार की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उभरी थी और इस कारण से ये अभी भी तीसरे नंबर पर मौजूद है। हालांकि भले ही सीट कम आया लेकिन नीतीश कुमार ही हरदम मुख्यमंत्री बने, या तो वो महागठबंधन के साथ गए तब भी या फिर एन डी ए के साथ रहे तब भी नीतीश कुमार ही मुख्यमंत्री के तौर पर रहे। तो भले ही इस पार्टी ने सीटें कम जीती लेकिन इसका महत्व इतना रहा कि इसी पार्टी के नेता जो है हरदम मुख्यमंत्री बने। उसके बाद दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो इसमें जो है लोकसभा चुनाव में सोलह सीटों पर चुनाव लड़ी थी जनता दल यूनाइटेड, जिसमें से बारह सीटों पर जनता दल यूनाइटेड की जीत हुई और मात्र चार सीटों पर हार मिली। जबकि अगर बात भारतीय जनता पार्टी की की जाएगी तो वो सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ी थी और उसको भी बारह सीटों पर जीत मिली। मतलब कि जनता दल यूनाइटेड लोकसभा में जो प्रदर्शन रहा है जनता दल यूनाइटेड का, वो भारतीय जनता पार्टी से थोड़ा बेहतर रहा है परसेंटेज वाइज अगर बात की जाएगी तो। लेकिन हम बढ़ते हैं आगे और आगे हम बात करेंगे बिहार की दूसरी सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी के बारे में। बिहार की दूसरी सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी जो है वो भारतीय जनता पार्टी बनकर के उभरी है। अब इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं, बहुत सारे तर्क हैं। वो भारतीय जनता पार्टी जिसका चुनाव चिन्ह कमल छाप है, उसके बारे में बताएंगे आपको कि क्यों दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है, पहली क्यों नहीं है। लेकिन उससे पहले आप जान लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी का गठन जो है छह अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को अटल बिहारी वाजपेयी और लालकृष्ण आडवाणी ने किया था और उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी जो है लगातार चुनावों में संघर्ष करती रही और अभी लगातार सरकार में है। बाकी प्रदेश अध्यक्ष की बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी ने अभी अपना प्रदेश अध्यक्ष बदला है। दिलीप जायसवाल जो है हाल ही में इसके प्रदेश अध्यक्ष बने हैं। और अगर बात की जाए दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव की तो दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में एक सौ इक्कीस सीटों पर भाजपा ने चुनाव लड़ी थी और चुनाव लड़के जीतने का काम जो है मात्र चौहत्तर सीटों पर हुई। हालांकि ये स्ट्राइक रेट जनता दल यूनाइटेड से काफी बेहतर रहा था उस समय और इस कारण से ये बिहार विधानसभा में फिलहाल दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है। इस पार्टी के नेता है सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा, जो फिलहाल बिहार सरकार में उप मुख्यमंत्री भी हैं। और दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो सत्रह सीटों पर यह चुनाव लड़ती है लोकसभा की और उसमें से बारह सीटों पर चुनाव लड़ती जीतती है और इस कारण से लोकसभा चुनाव में जनता दल यूनाइटेड का प्रदर्शन जो है परसेंटेज वाइज भाजपा से बेहतर हो जाता है, जबकि विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन बेहतर रहता है। अब हम आते हैं बिहार की सबसे नंबर वन पार्टी राष्ट्रीय जनता दल के बारे में बात करेंगे। राष्ट्रीय जनता दल बिहार की सबसे बड़ी पार्टी क्यों है, पहले आप ये समझ लीजिए। नंबर गेम के हिसाब से विधानसभा में नंबर वन की पोजीशन में है ये, सबसे पहला कारण। दूसरा कि राष्ट्रीय जनता दल के पास अपना मुख्यमंत्री का कैंडिडेट है तेजस्वी प्रसाद यादव। और तीसरा कि राष्ट्रीय जनता दल का जो कैडर है वो बहुत मजबूत है और इस कारण से राष्ट्रीय जनता दल बेशक जो है बिहार की वर्तमान समय में सबसे बड़ी पार्टी है। अब इसके बारे में जान लीजिए, इसका गठन जो है उन्नीस सौ संतानवे में हुआ। लालू प्रसाद यादव जो है जनता दल से अलग होकर के राष्ट्रीय जनता दल का स्थापना करते हैं। और उसके बाद अगर बात की जाए इस पार्टी का चुनाव चिन्ह का तो वो ललटेन छाप है। उसके बाद प्रदेश अध्यक्ष की बात की जाए तो राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष जो है वो जगदानंद सिंह है वर्तमान में। इनके बेटे सुधाकर सिंह लोकसभा पहुंचे हैं चुनाव जीत करके। उस और दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव की अगर बात की जाए राष्ट्रीय जनता दल का तो ये एक सौ चौवालीस सीटों पर चुनाव लड़ती है, मतलब सबसे अधिक सीटों पर चुनाव लड़ती है और जीतती है पचहत्तर सीटों पर। मतलब अगर आप गौर करेंगे विधानसभा चुनाव में प्रदर्शन पर तो इससे बेहतर प्रदर्शन होता है भारतीय जनता पार्टी का। परसेंटेज वाइज भारतीय जनता पार्टी जो है अपेक्षाकृत ज्यादा सीटें जीतती है परसेंटेज वाइज, लेकिन सबसे बड़ी पार्टी जो है बन के उभरती है राष्ट्रीय जनता दल। फिलहाल बिहार की सबसे बड़ी पार्टी है। और उसके बाद तेजस्वी यादव जो है इस पार्टी के बैनर तले नेता प्रतिपक्ष हैं। दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो इसमें तेईस सीटों पर चुनाव लड़ती है राष्ट्रीय जनता दल और मात्र चार सीटों पर चुनाव जीतती है। और इस कारण से लोकसभा चुनाव में जो है कांग्रेस का प्रदर्शन राष्ट्रीय जनता दल से थोड़ा बेहतर रहता है परसेंटेज वाइज। बाकी ये बिहार की जो है पांच सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टियां थी। अब आप बताइए कि आप इनके बारे में क्या सोचते हैं और आपके हिसाब से बिहार की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी कौन है। अपनी राय कमेंट करके हम तक भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।